हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएँगे फूले फूले कुलचे और मटर छोले, बिल्कुल दिल्ली स्ट्रीट स्टाइल में। और आज हम बनाएँगे अपने कुलचे मिक्सी में। तो फ्रेंड्स, आप हैरान मत हुए मिक्सी में कैसे कुलचे बनेंगे, वो हम आगे वीडियो में देख लीजिएगा। और बहुत मज़ेदार बनते हैं, बहुत नरम, मुलायम, फ्लफ़ी और बिल्कुल दिल्ली स्ट्रीट स्टाइल में आज हम बनाने वाले हैं रेसिपी। तो उसके लिए हमने एक कप पीली मटर को भिगो लिया था रात भर के लिए। तो मटर हमारी अच्छी तरह से फूल चुकी है। तो फ्रेंड्स, आप पीली वाली मटर लीजिएगा। तो अब इस सोख किए हुए मटर को हम डाल देते हैं एक प्रेशर कुकर में और इतना पानी डालेंगे कि हमारे मटर के छोले अच्छी तरह से डूब जाएँ उसमें। अब हम डाल देंगे इसमें नमक। नमक हमने डाल दिया और आधा चम्मच हल्दी भी डालेंगे और हमने चुटकी भर हींग भी डाला है। तो फ्रेंड्स, इंग्रेडिएंट के डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे। अब हम इसे प्रेशर कुक करेंगे तीन चार विसिल तक मीडियम फ्लेम पर, यानी यहाँ तक के छोले अच्छी तरह से गल जाए। अब एक बाउल में हमने लिया है गुनगुना पानी, तो ध्यान रखिएगा पानी थोड़ा गर्म होना चाहिए। अब हम उसमें दो चम्मच चीनी डालते हैं, एक चम्मच नमक डालते हैं और अच्छी तरह घुला लेते हैं। और ये लिया है हमने ड्राई एक्टिव ईस्ट, तो इसके दो छोटे चम्मच हम डाल देते हैं। और ध्यान रखिएगा कि पानी गुनगुना हो और चीनी अच्छी तरह से पानी में घुल जानी चाहिए, क्योंकि चीनी घुलता है तो हमारा ईस्ट एक्टिवेट होने में ज़्यादा मददगार होता है। उसे एक साइड रखते हैं, उसे पाँच सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब एक मिक्सिंग जार में हम ले लेंगे दो कप मैदा। आप चाहे तो आटा भी ले सकते हैं, यानी आधा आटा आधा मैदा भी ले सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। लेकिन हम स्ट्रीट स्टाइल में बना रहे हैं तो हमने मैदा लिया है। उसके साथ ही हमने उसमें दो बड़े चम्मच मिल्क पाउडर के डाले थे मैदा में। इधर हमारा ईस्ट भी बिल्कुल एक्टिवेट होकर के बिल्कुल ये देखिए फ्रॉथी हो गया है, यानी कि बिल्कुल झाग बन गया है, यानी कि हमारा ईस्ट बहुत अच्छी तरह तैयार है। तो हमने इसको इसमें डाल के और मिक्सिंग जार को एक मिनट के लिए चला दिया था। उसके बाद फिर हमने इसमें दो बड़े चम्मच मक्खन के डाले और फिर से चलाया। तो ये देखिए हमारा डो इस तरह से तैयार हुआ है, बिल्कुल नरम, मुलायम, फ्लफ़ी और नो टाइम में। अगर हम हाथ से इसे गूंदते तो बहुत टाइम लगता। अब हम डो को बाहर निकाल लेते हैं। डो बहुत नरम और मुलायम है। अब हमने एक प्रेशर कुकर को लिया है और उसमें एक टीस्पून ऑयल लगा देते हैं और प्रेशर कुकर को हमने गरम लिया है। तो देखिए इसलिए मैं ब्रश से लगा रही हूँ ऑयल को कि प्रेशर कुकर हमारा गरम है, मतलब बहुत हॉट नहीं है लेकिन हाँ अच्छा गरम है। तो आट हम अपने डो को प्रेशर कुकर में डाल के ढक्कन लगा देते हैं और ढक्कन भी हमारा गरम है। अब हम दो घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे ताकि फर्मेंटेशन अच्छी तरह हो जाए। चलिए अब कुछ और काम कर लेंगे। अब बना लेते हैं एक हम हरी चटनी।
जो कि हमें छोले कुलचे के साथ परोसी जाती है, वो चटनी हमें बना रही हो। तो धनिया पत्ती लिया है हमने, लहसुन लिया है, नमक लिया है, ज़ीरा पाउडर लिया है और इमली ली है। तो इमली थोड़ा बढ़ा के लेना है और पुदीना की पत्तियाँ मेरे पास नहीं थी, ये सूखी हुई पुदीना की पत्तियाँ हैं, इसे मैंने साय में यानी कि बगैर धूप के सुखाया है। तो मैं इस तरह से पत्तियाँ सुखा के रख लेती हूँ ताकि पुदीना अगर ना मिल सके तो मैं इसे यूज़ करूँ। तो पुदीना की पत्तियाँ भी डाल देते हैं, थोड़ा पानी डाल के हम एक चटनी बना लेते हैं। बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल चटनी हमने बनाई है। अब इसे एक साइड रख देते हैं और बहुत अच्छा सा फ्लेवर पुदीने का और धनिया का आ रहा है। अब एक बाउल में चल रही है स्पेशल मसाला बना लेते हैं। हमने दो चम्मच डाला ज़ीरा, लाल मिर्च पाउडर, काला नमक, काली मिर्च और धनिया पाउडर। तो ये स्पेशल मसाला हमने बनाया है अपने छोलों के लिए। तो मसाला तैयार कर लिया हमने। अब इधर हमारे छोले भी गल के तैयार हो चुके हैं। ये देखिए प्रेशर रिलीज़ होने पर हमने इसे निकाला। अब हम इसे अपने स्पेश स्पेशल बनाए हुए मसाले को ऐड कर देंगे। थोड़ा सा बचा लिया गार्निशिंग के लिए। डालेंगे थोड़ा सा प्याज, तो हरी मिर्चें, चॉप की हुई अदरक और छोले में पानी हमने देखिए कंसिस्टेंसी कैसी रखनी है, थोड़ा पतला हमें रखना है। थोड़ी टमाटर, थोड़ी धनिया पत्ती और डाल के देखिए हल्के हाथों से हम इसे मिला लेते हैं, ना बहुत गाढ़ा ना बहुत पतला, इसी तरह रखना। अब हम एक स्पेशल चीज़ मिलाएँगे, वो है हमारी बनी हुई धनिया पुदीना की चटनी। तो दो चम्मच चटनी मिला के मिक्स कर लेते हैं छोलों में। तो ये हमारा मटर छोला बनके तैयार है, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल, वो दिल्ली के स्ट्रीट पे जो मिलता है वही। इधर दो घंटे हो चुके हैं। दो घंटे के बाद हमने देखिए खोला, हमारा आटा बहुत अच्छा तैयार हुआ है। ये इतना फ्लफ़ी, इतना जालीदार, ये देखिए बिल्कुल लाइट। तो ये बेकरी में जो बनाते हैं ना कुलचे, नान, ब्रेड वगैरह, वो वैसे ही डो हमने तैयार किया है। बहुत ही लाजवाब आटा तैयार हुआ है फ्रेंड्स। तो आप भी ध्यान रखिएगा तो आपके भी आटे ऐसे ही तैयार होंगे और कुलचे भी अच्छे बनेंगे आप या नान। तो हमने आठ पोर्शन में बांट लिया डो को, लोई बना के इसे ढक लेते हैं और दस मिनट के लिए छोड़ते हैं। चलिए दस मिनट के बाद हम बेलना शुरू करते हैं। तो थोड़ा सा मैदा डस्ट करके बेलेंगे। कुलचा मैं थोड़ा ओवल शेप में बेल रही हूँ, आप चाहे तो राउंड भी बना सकते हैं। तो ये स्ट्रीट स्टाइल वाला मैंने कंसेप्शन लिया है, यानी कि स्ट्रीट स्टाइल में मैं सर्व करूँगी तो थोड़ा सा ओवल बनाया है मैंने। इसी तरह से ठेले वाले भैया कुलचे को बना करके देते हैं, तो उनके कुलचे तो रेडीमेड होते हैं। ये देखिए अब मीडियम हॉट तवे पर हम इसे सेक लेंगे अलट पलट के।
और देखने से लग रहा है बहुत हल्का मैं इसे महसूस कर रही हूँ। और ये देखिए थोड़ा थोड़ा फूल भी रहा है, लाइट है बिल्कुल। अब हम क्या करते हैं कि एक कुलचे को इसी तरह से सेक लेते हैं, बहुत ज़्यादा हमें नहीं सेकना है, और एक कपड़े में इस तरह लपेट लेते हैं ताकि कुलचा नरम बना रहे। अब ये देखिए दूसरा मैंने डाला है, ये देखिए दूसरा ये कितना अच्छी तरह से फूल रहा है। ये तो देखने ही से लग रहा है कि कितना लाइट और फ्लफ़ी बना है। तो हमें कुलचा को इसी तरह से सेकना है, बहुत ज़्यादा चित्तियाँ नहीं आनी चाहिए। ये देखिए कितना प्यारा सा फ्लफ़ी एकदम फूल के कुप्पा हो रहा है। ये देखिए फुटबॉल की तरह फूल गया ये हमारा कुलचा। तो हम इसी तरह से सारे कुलचों को तैयार करके रख लेंगे, क्योंकि जिस तरह से ठेले वाले भैया पहले से तैयार रखते हैं हाफ कुक करके, तो हमने हाफ कुक करके सारे कुलचों को बना लिया है। आप इसे तीन से चार दिन तक स्टोर कर सकते हैं फ्रिज में और जब मर्ज़ी हो निकाल के इसे सर्व कर सकते हैं। तो सर्व करने से पहले क्या करना है वो आगे की वीडियो में बताऊँगी। ये देखिए मैं इसे हाथों से ले रही हूँ, मुट्ठी में बिल्कुल आ रहा है, बिल्कुल मुलायम, इतना फ्लफ़ी और इतना फूला फूला कुलचा बना है कि बस मत पूछिए। तो फ्रेंड्स आज की रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। चलिए वीडियो को आगे तक देखिए। अब चलिए सर्व कर लेते हैं। सर्व करने के लिए क्या लेंगे कि हमने ज़रा सा मक्खन लिया है। मक्खन आप ज़्यादा कम कर सकते हैं, हमारे घर में बहुत मक्खन नहीं पसंद करते तो मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है। थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ डालेंगे और अपने कुलचों को डाल देंगे। तो हमने दो कुलचे अभी फ़िलहाल सर्व करने हैं। ये देखिए तो अलट पलट के हमने सेक लिया है, दोनों तरफ हल्की हल्की चित्तियाँ भी आ गई हैं। थोड़ा सा लाल मिर्च डाल दिया है थोड़ा सा अट्रैक्टिव लुक आने के लिए। और इसी तरह हमारे ठेले पर भी हमें सर्व किया जाता है, हमारे ठेले वाले भैया भी इसी तरह सर्व करते हैं। तो देखिए कुलचे हमारे फूल करके और गर्मा गर्म कुलचे आ गए हैं। अब हम छोलों को भी निकाल लेते हैं। थोड़े से अदरक जूलियन के ऊपर से गार्निश कर देते हैं और थोड़े से हमने बचाए हुए मसाले से गार्निश कर देते हैं। साथ में प्याज के लच्छे भी हमने डाले हैं और हरी चटनी। तो हमारे मटर छोले कुलचे तैयार हैं। तो ये मिक्सी में बनने वाले कुलचे बड़े ही लाजवाब बने हैं। और देखिए मैं इसे दिखा रही हूँ, ये तो अपने आप से साइड से टूटने लगे हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा खस्ता, बहुत मुलायम। ये देखिए अंदर की जाली आप देख ही रहे हैं कितना फ्लफ़ी है और कितना हल्का नर्म मुलायम है। अब बाज़ार से कुलचे लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत मज़ेदार, बहुत टेम्पटिंग टेम्पटिंग बन के तैयार हुआ है। और देखिए मैं इसे तोड़ के भी दिखा रही हूँ, छोलों के साथ तो मज़ा ही आने वाला है। ये देखिए, तो आप इस रेसिपी को रेसिपी को ट्राई कीजिए और हमें ज़रूर बताइएगा रेसिपी आपको कैसी लगी। इसी तरह की रेसिपी लेके मैं आती रहती हूँ। Thanks for watching friends.